Hello everyone, welcome to my new YouTube video. दोस्तों आज हम आपको यहाँ पे Alto का 800 का 2022 जो है उसका टॉप सेकंड मॉडल के बाद जो features हैं वो बताने वाले हैं और इसका जो इंटीरियर है वो बताने वाले हैं कि क्या इसमें चेंजेस किए हैं इसके सेकंड टॉप मॉडल में और क्या इन्हें चेंज करना चाहिए और क्या इसमें आपको टॉप मॉडल में और सेकंड टॉप मॉडल में डिफरेंस यहाँ पे दिखने वाला है। तो टोटल चीज़ आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जो टॉप सेकंड मॉडल है उसमें हमें सेंट्रल लॉक देखने को मिल जाता है, मतलब आप अपनी चाबी से ही कार को लॉक अनलॉक कर सकते हैं। साथ में मैं आपको उसके अलावा बता दूं, यहाँ हमें इनबिल्ट स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं, इनबिल्ट साउंड सिस्टम यहाँ देखने को मिल जाता है। अभी मैं चाकी को लगाऊंगा और आपको ऑन करके भी दिखा दूंगा। थोड़ा बहुत डिफरेंस ये है और कि यहाँ पे स्पेस थोड़ी बहुत देखने को मिल जाती है। यहाँ पे अगर कहें तो ये एक थोड़ा सा कुछ भी लटकाने के लिए जो है ये मिल जाता है और साथ में हमें थोड़ी बहुत चीज़ें अच्छी मिल जाती हैं, जैसे ये ग्लास है, इसकी क्वालिटी अच्छी मिल जाती है। यहाँ पे हमें सपोर्ट मिल जाता है एडजस्ट करने के लिए ग्लास, ऐसी थोड़ी बहुत चीज़ें और एक्स्ट्रा हमें अच्छी देखने को मिल जाती हैं। अगर बात करें इंटीरियर डिज़ाइन की तो हमें डबल शेड टोन में यहाँ देखने को मिल जाता है। यहाँ पे ब्लैक और इस कलर की टोन में हमें यहाँ देखने को मिल जाता है। बाकी हीटर, एसी और नॉर्मल जो चीज़ें होती हैं वो यहाँ पे अवेलेबल देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पे ये सब तो हो गया डबल टोन वगैरह। डबल टोन में ये लगता अच्छा है, आपको मैं पीछे भी दिखा देता हूँ। जो डबल टोन में रहता है ये लगता अच्छा है, ऐसा नहीं लगता है जैसे पहले जो आते थे कि Alto में आपको अलग ही लगता था, अलग फील आता था। लेकिन अभी जो टॉप मॉडल है Alto 800 का, उसमें आपको थोड़ा सा अच्छा फील आएगा। ऐसा नहीं लगेगा कि आप किसी छोटी गाड़ी में बैठे हैं या चला रहे हैं, थोड़ा अच्छा फील आपको आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने स्पेस दिया है और नीचे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ से आपका जो है एक तो बॉनेट का है और एक फ्यूल का है, डिक्की और फ्यूल का है। आप यहाँ से ओपन इसे कर सकते हैं। साइड में सीट की सीटिंग है, यहाँ पे एसी वगैरह का जो है वो तो आपको सब ये नॉर्मल चीज़ें पता ही है। तो चलिए चाबी को यहाँ पे लगा देते हैं और उसके बाद आपको और थोड़ी बहुत चीज़ें या कैसा ये लगता है वो बता देते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो कि अगर आप जैसे ही चाबी ऑन करोगे तो आपके सामने ऐसा स्पीडोमीटर आ जाएगा, जिसमें हमें यहाँ पे एक हैंड ब्रेक का दिखा रहा है, सीट बेल्ट का बता रहा है, लॉक है कि नहीं है, अनलॉक है, लॉक है वो बता रहा है, स्टीयरिंग का बता रहा है और सारी जो नॉर्मल चीज़ें रहती हैं वो बता रहा है। ये Features इन्होंने एक और ऐड किया है बोल्ट लाइट का, जिसमें आप प्रेस करेंगे तो चारों लाइट जलने लगेंगी। ये पहले वाली Alto में नहीं था। तो ये कुछ थोड़े बहुत फीचर्स हैं जो Alto का जो नया मॉडल है उसमें अपग्रेड करे हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं इनका एक और एक फ़ीचर है, यहाँ आप देख सकते हैं ये थोड़े बहुत फीचर्स हैं वगैरह, वही वाइपर वगैरह, लाइट वगैरह। लाइट में इन्होंने थोड़ा अच्छा सा अपग्रेड किया है और टोन वगैरह अच्छी की है ताकि आपको ज़्यादा इसमें कुछ लगे नहीं कि आप Alto में या किसी छोटी गाड़ी में बैठे हैं। यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा सा इनका स्पेस जो रहता ही है नॉर्मल सा डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखने के लिए, ये वो स्पेस आपको मिल जाएगा। बाकी तो सब एज it is है, सीट बेल्ट वगैरह, हैंड ब्रेक वगैरह सब टोटल एज it is है। यहाँ पे इन्होंने पावर विंडो के लिए दे रखा है, आप चाहें तो यहाँ से पावर विंडो को ऑन ऑफ कर सकते हैं। इन्होंने ऐसी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल पावर विंडो के लिए कर रखी है, ठीक है। तो आपको फ्रंट के जो विंडोज़ रहेंगे वही पावर मिलेंगे, पीछे आपको पावर विंडो नहीं मिलेंगे। चाहे आप टॉप मॉडल ले लो, के टेन ले लो, के टेन प्लस ले लो, कोई भी मॉडल ले लो Alto का, आपको नहीं मिलने वाले हैं। कोई भी मॉडल के आपको नहीं मिलने वाले हैं पीछे पावर विंडो, ठीक है। पावर विंडो सिर्फ आगे आपको मिलेंगे। ये चीज़ मुझे थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंटेड लगी कि इन्होंने ऐसा क्यों करा। बाकी यहाँ पे जो चार्जर का स्लॉट है वो मिल जाएगा, आ, कप होल्डर मिल जाएंगे, नॉर्मल जो चीज़ें हैं वो सब यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो चलिए इसका साउंड सिस्टम ऑन करते हैं, थोड़ी सी वॉल्यूम कम करते हैं।
उन्होंने मुआवजा रोक देने की मांग की। आखिर क्यों क्यों किया था इंस्पेक्टर?
तो ये आपको यहाँ पे इनका जो है साउंड सिस्टम देखने को मिल जाएगा। इनबिल्ट है, अच्छा है। स्पीकर्स बता दूं मैं आपको, स्पीकर्स एक यहाँ है और एक स्पीकर इधर है राइट साइड में। तो ये यहाँ पे इन्होंने दो स्पीकर्स दिए हैं, दोनों अच्छे हैं, बुरे नहीं कह सकता मैं। ब्लूटूथ कनेक्ट होने के बाद आप यहाँ से कॉल पिक करके बात भी कर सकते हैं। यहाँ पे मोड्स हैं, अलग-अलग मोड्स आप चेंज कर सकते हैं, नो ब्लूटूथ वगैरह, एफएम वगैरह। यहाँ पे डिस्प्ले है, अगर आप चाहें तो अपना फ़ोन का डिस्प्ले भी यहाँ पे ला सकते हैं। ये मेन्यू है, यहाँ पे कॉल बटन है, ठीक है। ये दो कॉल बटन है, एक से पिक होता है, एक से कट होता है। तो ये आपको थोड़े बहुत फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे और आपको फीचर्स जो हैं आप चाहें तो यहाँ पे आपको और फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे भी और बहुत सारे अलग-अलग फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो इन्होंने ऐड करी हैं। इससे थोड़ा सा मैं कहूँगा कि हाँ, बिल्ड क्वालिटी में थोड़ा फ़र्क आया है, थोड़ा बहुत प्रीमियम सा कह सकते हैं कि हाँ आया है, या कुछ भी नॉर्मल जो अपन चाहें कह सकते हैं कि हाँ पहले से इन्होंने बेटर किया है। पहले से तो अपन इसे जो है बेटर समझेंगे बिल्कुल, और इन्होंने किया भी है इस पे काम। तो दोस्तों ये था हमारा Interior Alto का। अभी इसके बारे में इसकी जो ड्राइविंग करके बताएंगे आपको कि कैसे है ये, क्या पहले जैसे ही जैसे Alto हाईवे पे जो हल्की अगर अपन तेज़ जा रहे हैं अस्सी सौ पे तो हिलती थी, क्या ये भी वैसे ही मूव करने वाली है या फिर उससे बेटर है, इसका बाहर से लुक कैसा है, क्या क्या इसमें बाहर फीचर्स हैं और क्या क्या कमी है, सब आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहिए चैनल पे, और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि और भी ऐसी आपको वीडियोस मिलती रहें। हमने ओला की भी सारी वीडियोस डाली हैं, वो भी अगर आप चाहें, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो जाके ज़रूर देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।